हेलो गाइस तो आज हम लोग नारुतो मूवी का एक हिंदी एक्सप्लेनेशन करने जा रहे हैं। इस मूवी का नाम है the lost of the tower Naruto Shippuden. यहाँ पर हम लोग मूवी पे कई सारी बातें करेंगे। तो let's start the intro. तो वीडियो के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि एक रेगिस्तान को, जहाँ पर अच्छी तगड़ी फाइट चल रही होती है। ये फाइट चल रही होती है नारुतो और एक पपेट के बीच में। एक्चुअल में ये पपेट रोबोट किसी कंट्रोल में था जो कि चाकरा अंदर उसके भरा होता है और वो हमला करता है नारुतो पर। वो जैसे ही अपनी पूरी तलवार नारुतो पर घुसेड़ने वाला होता है कि तभी साकुरा वहाँ पर आके उसे एक ज़बरदस्त पंच मारती है, जिसके बाद वो रोबोट की हालत थोड़ी सी खस्ता हो जाती है। यहाँ पे नारुतो आता है और अपना रसिंगन उस रोबोट के अंदर यानी कि उस पपेट के अंदर मार देता है और वहाँ पे बड़ा सा गड्ढा हो जाता है। गड्ढे में दोनों गिरने ही वाले होते हैं कि तभी स्क्रॉल निंजा आके उन्हें बचा लेता है और वो सभी बातें कर रहे होते हैं कि अगली बार से ये पागलपंती मत करना। और वो कहता है कि यस, हम लोग जीत गए। और जैसे ही वो वहाँ पे उस गड्ढे के पास जाते हैं और उस गड्ढे से नीचे की तरफ झांकते हैं तो उन्हें किला दिखता है, जहाँ पर वो अंदर घुसने की तैयारी करते हैं। यहाँ पे उन्हें लेडी सुनाटी की बातें याद आती हैं कि ये मिशन पूरा करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर ये सभी लोग अंदर घुसते हैं उस किले के और दौड़ते हुए मेन विलेन यानी कि मोकोटो के पास आ जाते हैं। मोकोटो कहता है कि तुम लोग मुझे कभी नहीं हरा सकते हो, और ये कहते ही वो उस कुनाई को उस होल के अंदर डाल देता है, जिसके बाद एक तेज़ रोशनी निकलती है और वो कहता है कि मैं ज़रूर जीतूंगा, और वो उस कुनाई को गोल से घुमा देता है, जिसके बाद एक तेज़ रोशनी निकलती है जिसे नारुतो देखकर उसकी तरफ भागता है। लेकिन जब वो रोशनी उसके पास आने लगती है तो नारुतो पीछे की तरफ भागने की कोशिश करता है, लेकिन उस रोशनी से बच नहीं पाता कि तभी साकुरा कहती है नारुतो। तभी वो नारुतो वहाँ से गायब हो जाता है। एक्चुअली में हुआ ये था कि यहाँ पर टाइम ट्रैवलिंग हो गई है। टाइम ट्रैवलिंग करते वक्त वो पास्ट में जा चुका है। यहाँ पर वो एक लड़की का गाना सुनता है जो कि लड़की रो रही होती है। वहाँ पर वो उसका पीछा भी करता है, लेकिन वो समझ नहीं पाता कि वो अंदर कैसे गई। यहाँ पे दो रोबोट्स आते हैं यानी कि पपेट आते हैं और उस कमरे के अंदर जैसे ही घुसते हैं तो वो टूट कर बिखर जाते हैं। यहाँ पर हुआ ये था क्योंकि यहाँ पे कोई भी चाकरा काम नहीं करता, इसलिए वो टूट कर बिखर गए थे उस कमरे के अंदर। और जैसे ही वो नारुतो उसकी तरफ भागता है तो वो गेट बंद हो जाता है।
लेकिन नारुतो वहाँ से निकलने का एक रास्ता ढूंढ लेता है। यहाँ पे नारुतो जैसे ही बाहर आता है और वो देखता है सामने उसके कई सारी ऊँची ऊँची बिल्डिंग्स हैं। यहाँ पर एक मेन बीच में टावर बिल्डिंग थी जो कि सबसे ही ऊँची थी, इनसे भी ऊँची बिल्डिंग्स थी। यहाँ पर पपेट्स यानी कि पपेट्स रोबोट जो भी थे वो उस पर हमला कर देते हैं नारुतो पर। नारुतो और उनके बीच में एक तगड़ी फाइट चल रही होती है। नारुतो उनसे बचने के चक्कर में एक ब्रिज पर आज पहुँचता है। वहाँ पर वो उनसे लड़ता है, लेकिन सामने से भी उसके ऊपर एक एनर्जी बीम ब्लास्ट अटैक हो जाता है, जिसके बाद नारुतो अपना चाकरा मतलब एक कुनाई चाक, चाकरा की मदद से उन पर हमला करता है। तभी उसको विजन आता है कि मैं तो पास्ट मतलब अपने टाइम में था, मैं ये कहाँ आ गया। पहले तो उसे समझ में नहीं आता है, बाद में हमें प, उसे पता चल जाएगा। यहाँ पर वो मारते समय एक ब्रिज पर गिर जाता है, जिसके बाद ये रोबोट उस पर एक एनर्जी बीम ब्लास्ट अटैक करता है, जिसके बाद यहाँ पर वो ब्रिज टूट जाता है और नारुतो को भी बहुत ज़्यादा चोट लग जाती है। एक्चुअल में वो जब गिरता है वहाँ से तो उसके पैर में चोट लग जाती है और वो दर्द से कराह रहा होता है कि तभी सारे के सारे पपेट्स उस पर हमला करते हैं कि तभी उसे कुछ लोग आके बचा लेते हैं। एक्चुअल में ये नारुतो के फादर थे जो कि छोटे रूप में थे, यानी कि नारुतो के एज के ही थे। यहाँ पे मोकोटो आता है और कहता है कि मैं फिर से आ गया और मैं इस बार सबको हरा दूंगा। यहाँ पर हमें पता चलता है कि यहाँ पर वो सभी लीफ विलेज के होते हैं और नारुतो पूछता है तुम कौन हो। वो अपनी आइडेंटिटी तो नहीं बताते, लेकिन वो ये बताते हैं कि हम भी लीफ विलेज के हैं। यहाँ पास नारुतो कुछ सोच रहा होता है और तभी उसको विजन आता है कि मेरे मास्टर भी आए तो थे इस जगह पर, क्योंकि वो भी रोशनी की चपेट में आ गए थे। यहाँ पर हमें कई सारे लोगों को दिखाया जाता है। यहाँ पे नारुतो देखकर बहुत ही हैरान हो रहा होता है। यहाँ से वो अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एक कुर्सी बड़ी सी होती है जो कि राजा की होती है। यहाँ पे एक लड़की थी बैठी हुई होती है और याद कर रही होती है अपनी मदर के गाने को, और वो कहती है कि मैं तुम ही एक दिन इस कुर्सी पर बैठोगी। ये बात वो सोच ही रही होती है कि तभी पीछे से मोकोटो आ जाता है। एक्चुअल में मोकोटो इस टाइमलाइन में एक वज़ीर है जो कि उसका सलाहकार भी है साथ साथ उस लड़की का। यहाँ पर वो लड़की भागते हुए जाती है रानी बन के। यहाँ पे वो रानी के ड्रेस में बाहर आती है और नारुतो से देखता है कि तभी उसे याद आता है कि ये तो वही लड़की है जो कि वहाँ पे बैठ के गाना गा रही थी और रो रही थी। कि तभी वहाँ से एक हाथ निकलता है और उस सारा को यानी कि उस क्वीन को धक्का लगा देता है, जिसके बाद वो वहाँ से बिल्डिंग से मतलब ज़्यादा बिल्डिंग से वहाँ से वो गिरने लगती है, जिसे नारुतो बचाने के लिए वहाँ से अपनी जगह से जंप मार देता है और उसे बचा लेता है। बचाने के बाद उसे एक जगह पे लाता है क्योंकि उसके पैर पे भी चोट लगी थी तो वो उसे ज़्यादा देर तक संभाल नहीं पाता, जिसके बाद वो लड़की उस पर कई सारे तमाचे बरसा देती है और तो उसकी शक्ल देखने लायक थी।
खैर, नारुतो से पूछता है कि तुमने मुझे मारा क्यों? उसने कहा कि तुम मुझे यहाँ लेके कैसे आ गए, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तो उसने नारुतो बोलता है कि तुम गिर रही थी, क्या तुम्हें याद नहीं कि तुम गिर रही थी? तो वो लड़की बोलती है थैंक्स, तुमने मुझे बचा लिया। लेकिन नारुतो कहता है, हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन अगली बार जानकर मत मारना। यहाँ पर वो तीनों निंजा फिर से आ जाते हैं और नारुतो की तरफ़ देखते हैं। तभी वो सारा, यानी कि वो जो लड़की क्वीन थी, वो वहाँ से जाने लगती है कि तभी नारुतो का डैड, यानी कि उसे वो पकड़ लेता है और उन सभी को सच्चाई बताता है मोकोटो की। यहाँ पे नारुतो कहता है कि मैं भी अपनी ये जगह से आया हूँ, मैं भी लीफ विलेज से आया हूँ। तभी उसे वो याद आता है, यानी कि जो उसके फादर थे वो उसे बताते हैं कि हम लोग अपने गाँव विलेज में खुशी मना रहे थे कि तभी हमें, मुझे मास्टर जिराया आए और वहाँ पे वो कुछ दिखाना चाह रहे थे मुझे। यहाँ पे मास्टर जिराया उसे ले जाकर रसिंगन बनाना दिखा रहे थे कि अब वो भी एक रसिंगन बना सकते हैं। यहाँ पर वो देखकर इतना एक्साइटेड नहीं हुआ था क्योंकि उसे पता था कि मैंने ही तो सिखाया है, जिसके बाद वो <laughs> उनकी शक्ल देखने लायक थी। खैर, यहाँ पर गाय सेंसे और वो जो मास्टर था, मतलब मास्टर का बड़ा रूप, अब वो छोटा रूप है। यहाँ पे ककाई सेंसे के भी चाइल्डहुड का आ, कुछ मतलब दिखाया गया है। यहाँ पर होकागे से बात, होकागे दिखाए जाते हैं, थर्ड होकागे, जो कि बात कर रहे होते हैं इन सभी निंजास से, जो कि उनको एक मिशन मिला होता है जो कि उन्हें पास करना होता है। उसके साथ साथ वो ककाशी को भी लेके आते हैं इस मिशन में। यहाँ पर हमें पता चलता है, नारुतो बोलता है कि तुम्हारा फेस तो हमारे यहाँ के फोर्थ होकागे से मिलता जुलता है और नारुतो को समझ में आ जाता है कि यही मेरे फादर हैं। यहाँ पे मोकोटो की बात चल रही होती है कि तभी नारुतो बताता है कि हमारे टाइमलाइन से एक मोकोटो नाम का एक विलन आया है इस टाइमलाइन में। यहाँ पर हमें पता चलता है कि मोकोटो ही वही विलन है जो कि इस टाइमलाइन का वज़ीर और सलाहकार है दोनों। यहाँ पर वो उसे बताता है कि तुम हमारे देश में, मतलब हमारे टाइमलाइन के विलेज में तुम फोर्थ होकर आगे बनोगे। एक्चुअल में वो उसके फादर मना कर देता है कि अब ज़्यादा ही तुम हम टाइम फ्यूचर के बारे में मत बताओ। यहाँ पर वो सोचकर हैरान होती हुई कि मकोटो यानी कि उसका वज़ीर, वो तो एक अच्छा इंसान है, वो ऐसा नहीं कर सकता। जिसके बाद नारुतो उसे सब कुछ बताता है अपनी टाइमलाइन में जो जो हुआ था। जिसके बाद वो ये सब ना मानकर वहाँ से भाग जाती है। यहाँ पर ये सभी लोग डिसाइड करते हैं कि तुम अपने फ्यूचर के बारे बात बात नहीं करोगे और यहाँ से चले जाओ, कि तभी उसका डैड उसे एक कुनाई देता है और कहता है इसे अपने पास रखना, और वो वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर हमें जो सबसे ऊंचा टावर होता है उस पर एक ब्लू कलर की रोशनी चमकती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर ये लेडी यानी कि ज़ारा क्वीन जो थी वो वहाँ से जा रही होती है कि तभी उसे कुछ लोग किडनैप कर लेते हैं। यहाँ पे हमें पता चलता है कि वो इसी के लोग हैं। नारुतो उसे देख रहा होता है और नारुतो भी उसके पीछे तरफ भागने चालू करता है कि हुआ तो हुआ क्या। यहाँ पर वो सभी लड़कियाँ उस सारा यानी कि क्वीन को किडनैप कर लेती हैं और वो कहती हैं कि तुम हमारे हस्बैंड्स को छोड़ दो।
एक्चुअल में ये सब किडनैपर्स नहीं होती, ये सारी लड़कियाँ ही होती हैं। वहाँ पे नारुतो के आ जाने की वजह से उन सभी, वो सभी लड़कियाँ अपना चेहरा रिवील करती हैं और उनमें से कुछ बच्चे भी होते हैं जो कि अपना चेहरा रिवील करते हैं नारुतो के सामने। वो सभी लोग एक टनल से बाहर निकलते हैं और उन्हें दिखाया जाता है कि ये देखिए, ये आपकी प्रजा। तो वो कहती है कितने खुश हैं मेरी प्रजा। तो उसने कहा नहीं, मतलब वहाँ पे जो लड़की थी जो उन्हें कैप्चर किया था उन्होंने, तो उन्होंने बताया कि ये कोई लड़की मतलब इंसान नहीं है, ये सब एक पुतले हैं। तभी नारुतो उनमें से एक को पुतले को बाहर लाता है और उन पे एक चाकरा का दिखाता है कि ये सारे लोग चाकरा से जुड़े हुए हैं। जिसके बाद नारुतो उस पर एक चाकरा का हल्का सा पावर देता है, जिसके बाद उसका चाकरा थ्रेड दिखने लगता है। यहाँ पर वो चाकरा जैसे ही दिखाता है वैसे ही उन्हें चाकरा का थ्रेड पूरा पूरे एक जाल जैसा दिखने लगता है। तभी वो सारा यानी कि जो क्वीन थी वो ये देख के बहुत हैरान होती है। यहाँ पे उसका एक डुप्लीकेट क्वीन भी थी जो कि उन पर राज कर रही थी और वो सभी लोग चिल्ला रहे थे। एक्चुअल में देखने में तो लग रहे थे कि वो सारे इंसान हैं, लेकिन वो इंसान नहीं थे। यहाँ पर नारुतो उसका सारा यानी कि क्वीन का पीछा करता है, लेकिन नहीं पहुँचता। बाद में वो देखता है कि जहाँ पर वो एक लड़की मतलब फिर से वो याद कर रही होती है अपनी मदर को कि वो कैसे एक अच्छी रानी थी और मोकोटो उनका एक वफादार वफादार था। यहाँ पर उसके उसे याद आता है कि मेरी माँ ने एक बार एक रिचुअल किया था इस अनलिमिटेड पावर के लिए। यहाँ पर उसे याद आता है कि ये वही पावर है जो कि रात में चमकता है। यहाँ पर उसकी माँ का एक मतलब समाधि भी दिखाई जाती है और यहाँ पे वो मकोटो का और उसको सारा को दिखाया जाता है। यहाँ पे नारुतो आता है और कहता है, हे, मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, लेकिन अब बिना बताए मत जाना। तभी ये लोग डिसाइड करते हैं कि हम पूरे उस चाकरा को ही बंद कर देंगे और सभी लोग खुशी खुशी रहेंगे। यहाँ पर वो सभी लोग प्लान बनाते हैं और एक टनल के अंदर जाने की पूरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर वो टनल के अंदर जैसे ही घुसने वाले होते हैं और चारों तरफ देखते हैं और अंदर घुस जाते हैं। यहाँ पर नारुतो और सारा दोनों ही अंदर जाते हैं, लेकिन वहाँ पे इतना धुआँ होता है कि कुछ दिखता ही नहीं, लेकिन फिर भी वो लोग उस जगह पर पहुँचने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे सारा और नारुतो उस जगह को बड़े ही ध्यान से देख रहे होते हैं कि तभी नारुतो को याद आता है कि ये तो वही जगह है जहाँ पर से हम लोग अंदर आए थे, यानी कि अपने टाइमलाइन से इस पास वाले टाइमलाइन में आ चुके हैं। नारुतो उसे लेकर जंप करता है और उस जगह पर पहुँचता है। उस जगह पर जैसे ही पहुँचता है तो वो देखता है और नीचे की तरफ देखता है तो वहाँ पर कई सारे लोग जो मजदूर थे वो सब काम कर रहे होते हैं और उन्हें काम कराने वाले पपेट्स होते हैं। ये सारा देखकर बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती है, जिसके बाद वो उसे सील करने के लिए पूरी तैयारी करती है।
यहाँ पर वो उस, उसे अपने मंत्र से सील करती है। सील करने के बाद यहाँ पे हमें पता चलता है कि जैसे ही वो सील करती है, सारी मशीनें अपने आप रुक जाती हैं कि तभी नारुतो और सारा दोनों वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी हमें मकोटो को दिखाया जाता है, जो कि वहाँ आ जाता है और कहता है कि तुमने यहाँ आकर देख ही लिया सब कुछ, क्वीन, लेकिन मेरा काम लगभग पूरा हो ही चुका है। तभी नारुतो कहता है कि तुमने ऐसा क्यों किया है, इन लोगों को परेशान करने का तुम्हारा क्या मकसद है? तभी मकोटो कहता है, तुम तो मरोगे ही क्योंकि तुम मेरे पीछे जो आए हो। तभी वो अपना हाथ उठाता है और अपने थ्रेड चाकरा से उन सभी को ज़िंदा कर देता है, यानी कि उन सभी पपेट्स को, जो कि सारा को पकड़ने के और मारने की तैयारी करते हैं। लेकिन नारुतो उन सारा को भागने के लिए कहता है और वो जैसे ही भागने को करती है कि तभी उसका सामना कर रोक लेते हैं वो पपेट्स। यहाँ पर नारुतो अपने चाकरा का यूज़ करके उन सभी को ख़त्म करने की कोशिश करता है, लेकिन जितनी बार वो उन्हें मारता है वो उतनी बार ही जुड़ जाते हैं। एक बार वो उस नारुतो को पकड़ लेते हैं और अपने अंदर ही कैप्चर कर लेते हैं। नारुतो यह देखकर बहुत ही परेशान होता है कि मकोटो ने उसे पकड़ लिया है। तभी मकोटो नीचे उतरता है और बताता है, उसे याद दिलाता है उस लड़की को। एक्चुअली उस लड़की को ये याद आता है कि यही वो इंसान है जिसने मेरी माँ को अपने कुनाई से मार दिया था। ये बात उसे अब समझ में आ जाती है कि ये मकोटो ही है जिसने मार दिया था उन तीन सेनापतियों के साथ मिलके। फिर उसे याद जब आ जाता है तो वो रोने लगती है कि तभी वहाँ पे जो कुनाई पड़ी होती है वो उसे मारने वाला होता है कि नारुतो अपना इतना ज़्यादा गुस्से में आ जाता है कि उसका रेड चाकरा यानी कि नाइन टेल फॉक्स चाकरा वहाँ से बाहर निकलने, लीक करने लगता है उस जगह से। ये देखकर वो मकोटो बहुत ही परेशानी में आ जाता है कि इतना ज़्यादा पावर मैं कैसे, मतलब ये कैसे संभाल पाएंगे, और वो जगह पूरी लाल होने लगती है। वो ये देखकर अपना हाथ फिर से उठाता है, लेकिन तब तक वो जगह टूट चुकी होती है और वहाँ से नारुतो बाहर निकलता है और उस पर एक ज़बरदस्त पंच मारता है, जिसके बाद वो कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई तुम मुझे पंच मारने की, और ये कहते हुए वो नीचे की तरफ गिर जाता है। ना वो फिर से उठता है और अपने हाथों को फिर से एक चाकरा पॉइंट में बदल देता है। इस बार वो खुद ही डीमन में बदल जाता है, यानी कि स्पाइडर में बदल जाता है। यहाँ पर स्पाइडर मैन तो बना बनता है वो, लेकिन वो जितनी बार नारुतो उसे मारता है वो उतनी बार ही जुड़ने की कोशिश करता है कि तभी उसका फादर यानी कि नारुतो का फादर आके उसे बचा लेता है। यहाँ पे कक्काशी सेंसेई को भी दिखाया जाता है जो कि अपने चाकरा का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि नारुतो और सारा दोनों ही ठीक हैं। तभी नारुतो अपने चाकरा यानी कि रसिंगन का इस्तेमाल करता है और उस पर एक ज़बरदस्त रसिंगन मार देता है, जिसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि नारुतो वहाँ पे खड़ा है लेकिन उसकी हालत कुछ सही नहीं लग रही। जिसके बाद वो अपने अंदर फिर से वही पर्पल चाकरा को मंगाता है और अपने अंदर डाल लेता है। यहाँ पे सारा आती है और उन सभी कैदियों को आज़ाद कराती है।
जिसके बाद हमें पता चलता है कि वो फिर से जो टूट चुका है और फिर से रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए उसी पर्पल चाकरा का यूज़ कर रहा है। और इस बार वो अपनी दुगने ताकत और डबल साइज़ में आया, वापस आ जाता है। यहाँ पे ये फिर से फाइट करने के लिए रेडी हो जाते हैं। यहाँ पे हमारा नारुतो अपना मल्टीपल शैडो क्लोन जुत्सु का इस्तेमाल करता है और वहाँ पर अपना फिर से रसिंगन मारता है, जिसके बाद एक बड़ा सा गड्ढा हो जाता है। यहाँ पे सारा और सभी कैदियों को लेके बाहर जा चुकी होती है। तभी हमें दिखाया जाता है कि वो पर्पल चाकरा का फिर से इस्तेमाल करता है और बाहर निकलता है और बाहर निकलते ही कहता है कि मेरी ताकत अनलिमिटेड है, मेरे पास अनलिमिटेड चाकरा है, मुझे कोई नहीं हरा सकता। जिसके बाद वो वहाँ से सब सभी लोग बाहर निकलते हैं और भागते हैं टावर, मिडिल टावर के बीच में, जो कि सबसे ऊँचा था। एक्चुअली मिडिल टावर में भागने का मकसद ये था क्योंकि वो वहाँ जब पहुँच जाते तो उन, उसके अंदर वो राक्षस नहीं आ सकता था। लेकिन ये लोग गलत थे कि तभी वहाँ से वो दौड़ते हुए निकलता है और वो राक्षस कहता है, सारा, मैं तुम्हें मारने आ रहा हूँ। तभी नारुतो उसे कहता है कि रुक जाओ, मैं तुम्हें हरा दूँगा। जिसके बाद वो नारुतो मतलब यानी कि सारा को अपने थ्रेड चाकरा से कंट्रोल करने लगता है। और यहाँ पर वो उसे कुछ लोग रोकने भी आते हैं कि वो अपना गला खुद कोई गला ना दबाए, लेकिन वो उसे पंच मारती है और फिर से अपना गला दबाना चालू कर देती है, क्योंकि वो उसके कंट्रोल में है। जिसका नारुतो आता है और अपना चाकरा ब्लेड से उसे काट देता है मतलब उसके थ्रेड थ्रेड चाकरा को, जिसके बाद उसका कनेक्शन उसका कनेक्शन टूट जाता है, यानी कि सारा का कनेक्शन और उस डीमन का कनेक्शन। तभी वो उस पर एक एनर्जी बीम ब्लास्ट अटैक करता है, जिसके बाद वहाँ पर बहुत धुआँ धुआँ हो जाता है, लेकिन नारुतो उस को सर्वाइव कर जाता है उस हमले को। जिसके बाद वो अपना मल्टी शैडो क्लोन जुत्सु का इस्तेमाल करता है और रसिंगन दोनों एक साथ ही बनाता है। यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है और हमें सारा को दिखाया जाता है, जो कि अपने विजन में देख रही होती है कि उसकी मॉम कैसे उसका हिम्मत देती थी। यहाँ पर न, वो नारुतो और उनके बीच में काफ़ी लंबी फाइट चल रही होती है। तभी वो अपने कपड़े फाड़ती है सारा और कहती है कि मैं इनकी अब रक्षा करूँगी ही। यहाँ पर सभी लोग को देखता है नारुतो कि सभी लोग आ चुके हैं फाइट करने के लिए और बहुत ही खुश होता है। तभी वो कहता है, क्या तुम्हें पता है कि इसे कैसे हराना है? तभी उसका फादर कहता है, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इसे ज़रूर हराऊंगा। यहाँ पे वो मच्छर मैन, यानी कि जो आज के डेट में आ, मतलब इनके टाइमलाइन का जो मच्छर मैन था, ये उसका फादर मच्छर मैन है। और यहाँ पर आके उनके बीच में फ़ाइट चलती है। ये चूजी के फादर जैसा लग रहा है, जो कि अपना साइज़ बड़ा करके उसे मार देता है। लेकिन यहाँ पे फिर से वो पर्पल लाइट चमकती है और उस पर पड़ती है और वो खुद को फिर से हील करने लगता है। यहाँ पर हील करने के साथ ही मच्छर मैन मतलब मॉस्की मतलब इंसेक्ट मैन जो भी था, उसके सारे कीड़े मर जाते हैं। यहाँ पर वो सभी लोग को नीचे एक टावर के अंदर लेके आते हैं। यहाँ पे लाने के साथ ही सब लोग भाग तो रहे होते हैं। यहाँ पे वो नारुतो और उसका फादर उनको रोकने की कोशिश करता है। तभी नारुतो अपना रसेंगन बनाना चालू कर देता है अपने मल्टी शैडो क्लोन जुत्सु की मदद से।
यहाँ पे सभी के सभी मल्टी कलर क्लोन जुत्सु मिले मिलकर रसिंगन बना लिया होता है और वो उस पर मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन नाकाम रहते हैं। यहाँ पर वो देखता है कि जैसे ही नारुतो को पड़ती है तो वहाँ पर पूरा धुआँ धुआँ हो जाता है। यहाँ पे हमें पता चलता है कि नारुतो ने, नारुतो के फादर ने नारुतो को बचा लिया होता है कि तभी नारुतो का फादर उस पर हमला करता है अपने कई सारे मल्टीपल कुनाई से, मल्टीपल कुनाई से अपना हमला करता है, जिसके बाद वो देखना चाहता था कि इसका वीक पॉइंट कौन सा है। तभी हमें पता चलता है कि उसके हार्ट के पास, यानी कि उस मॉन्स्टर के हार्ट के पास मेन मॉन्स्टर छुपा हुआ है और वो फिर से अपने पर्पल, अपने ऊपर पर्पल एनर्जी मंगाता है और ख़ुद को फिर से हील कर लेता है। यहाँ पे सारा अपने लोगों को पहुँच चुकी ले, लेकर पहुँच चुकी होती है उस घर के अंदर। यहाँ पे नारुतो फिर से रसिंगन मारने की कोशिश करता है, लेकिन फिर से नाकाम हो जाता है और वहाँ से गिर जाता है ज़मीन पर। वो लुढ़कते लुढ़कते सीढ़ियों से नीचे आ रहा होता है कि तभी वो उस दरवाजे को खोलने की कोशिश करती है, लेकिन नहीं खुलता। तभी उसे फिर से उसने इस बार सारा ने भी खुद के ऊपर चाकरा ब्लेड का इस्तेमाल करती है और उसके अंदर चाबी के अंदर डाल देती है, मतलब उस ताले के अंदर डाल देती है। अब उसे घुमाने की बारी आती है तो वो घुमा नहीं पाती, जिसके बाद सभी के सभी गाँव वाले उसकी मदद करने के लिए उस चाबी को घुमाते हैं। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है, यानी कि सीन शिफ्ट होता है दोबारा और हमें दिखाया जाता है कि नारुतो फिर से अपना रसिंगन लेकर उस पर मारने की कोशिश करता है और जैसे जैसे नारुतो बढ़ता है वैसे ही वो दरवाज़ा फिर से खुल जाता है और फिर से उस वो उसी कमरे के अंदर पहुँच जाते हैं जहाँ पे से स्टोरी मतलब पास्ट में आई थी। यहाँ पे सारा वापस जाती है और कहती है कि मैं उस मॉन्स्टर को ज़रूर हराऊंगी। यहाँ पे नारुतो गिरा होता है, तभी सारा उसे आकर उठाती है और कहती है नारुतो तुम तो ठीक हो ना। इसके बाद नारुतो कहता है कि तुम अंदर जाओ और उस चाकरा को बंद कर दो। यहाँ पे नारुतो फिर से अपना मल्टी शैडो क्लोन जुत्सु का इस्तेमाल करता है और वो देखता है कि तभी वो फिर से अपने ऊपर पर्पल एनर्जी गिराता है और फिर से खुद को हील कर लेता है। यहाँ पर वो एक बड़ा सा एनर्जी ब्लास्ट अटैक करता है जो कि डायरेक्टली सीधे के सीधे नारुतो के ऊपर जाके गिरती है, लेकिन वो उसे भी फिर से सर्वाइव कर जाता है। यहाँ पे हमें सारा को दिखाया जाता है जो कि उसको गेट को खोलती है। यहाँ पर हमें उस जगह को दिखाया जाता है जहाँ से मूवी की स्टार्टिंग हुई थी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि नारुतो फिर से अपना रस, एक चाकरा ब्लेड बनाने की कोशिश कर रहा है और वो उस पर जैसे ही हमला करने जाता है तो नाकाम हो जाता है और इस बार उसे ज़बरदस्त पंच पड़ता है, जिसके बाद वो एक ब्रिज पे आके गिरता है। यहाँ पे नारुतो का फादर आता है और उसके रसिंगन पर अपना रसिंगन बनाना चालू करता है। एक्चुअल में यहीं पे ब्लू और ग्रीन दोनों तरह के रसिंगन यहाँ पे तैयार होते हैं।
यहाँ पे ब्लू और ग्रीन रसिंगन जैसे ही तैयार होते हैं तो वो एक बड़ा सा एक खूबसूरत रसिंगन बन जाता है। यहाँ पर वो उस पर एक ज़बरदस्त रसिंगन मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन नाकाम रहते हैं पहली कोशिश में। दूसरी बार वो फिर से वहाँ पे वो एनर्जी ब्लास्ट अटैक करने वाले होते हैं कि तभी हमें पता चलता है कि वहाँ पे नारुतो ने अपने फादर को भेजा होता है। यहाँ पे हमें दिखाया गया जाता है कि वो जो मतलब चाकरा से जहाँ से निकल रहा होता है, वो जगह बंद हो गए, हो रही है। यहाँ से जैसे ही वो बिजली, पर्पल बिजली चमकती है, लेकिन इस बार उस मॉन्स्टर पे नहीं गिरती। यहाँ पे नारुतो देखता है कि इस बार मॉन्स्टर पे पर्पल बिजली नहीं गिरी है तो वो अपना रसिंगन हवा में लेके उड़ता है और उसके दिल में छेद कर देता है। छेद करने के बाद ही वो पूरे का पूरा टूट जाता है। नारुतो का फादर ये देखकर बहुत ही खुश होता है कि चलो हमने उस मॉन्स्टर को हरा दिया इस बार। यहाँ पर वो छेद होता है और वो कहता है कि सारा मैं तुम्हें ख़त्म कर दूँगा, क्योंकि तुमने मेरा पूरे चाकरा को बंद कर दिया। और ये कहते ही वो उस जो पर्पल चाकरा था वो रेड चाकरा बदल चुका है और वो उसी के अंदर गिर जाता है। यहाँ पर नारुतो उस सा, सारा को बचा लेते हैं, लेकिन वो जगह फिर से टूट जाती है, जिसके बाद उसका मास्टर आता है और उसे बचा लेता है। तभी उसे याद आता है ये तो मेरा बचपन वाला रूप है जिसमें वो ये सब कुछ हुआ था, क्योंकि ककाशी सेंसेई ने उसे बताया था। यहाँ पर वो चाकरा को फिर से मतलब ठंडा करना चाहता था, रेड चाकरा को ठंडा करता है यहाँ पर उसका फादर, और वहाँ से वो उड़ते हुए बाहर वापस आता है यहाँ पर और कहता है कि तुम लोग शायद अपने टाइमलाइन में वापस जा रहे हो। तभी वो कहता है कि मैं तुम्हारी यादों को मिटा देता हूँ। ककाई सेंसेई कहते हैं हाँ हाँ मैंने इस बूढ़े की जान बचाई है। तभी वो उसके ऊपर सर पर एक ज़बरदस्त पंच मारता है। सहारा को कहती है कि तुम नारुतो जा रहे हो। नारुतो कहता है कि हाँ। तभी वो नारुतो कहता है कि मुझे तुम्हें कुछ बताना है, तुम मेरे, तभी वो कहता है कि मुझे पता है मेरे बेटे कि, और वो ये भी कहता है कि ना मैं अपने बेटे का नाम नारुतो रखूँगा। तभी नारुतो समझ जाता है कि इसे पता चल गया है कि मैं इसका फ्यूचर सन हूँ। यहाँ पर नारुतो बहुत ही खुश हो रहा होता है, लेकिन उसकी यादें मिटा दी जाती हैं उसके फादर के थ्रू। यहाँ पे वो सारा को देखता है जो कि खुश थी। यहाँ पर स्क्रॉल निंजा को दिखाया जाता है और साकुरा को, और मूवी के फिर उसी टाइमलाइन पे दिखाया जाता है जहाँ से मूवी स्टार्ट हुई थी। ये सब कुछ टाइम में चल रहा था। यहाँ पे नारुतो और उसके मास्टर को दिखाया जाता है। तभी नारुतो उठता है और कहता है, वाह, ऐसा लग रहा है जैसे मेरे सर पे किसी ने 200 किलो का भार रख दिया हो। और वो उस कुनाई की तरफ देखता है और उस कुनाई को लेकर जैसे ही बाहर आता है तभी उसे एक लड़की दिखती है और वो कहती है कि यहाँ पे मेरे को एक बार फिर से रोशनी दिखी थी, इसलिए मैं यहाँ पर आ गई देखने के लिए। और वो उसे वही कुनाई दिखाती है जो कि पास्ट में नारुतो के फादर ने उस पर डाल के उसे बंद किया था। तभी वो कुनाई को देखता है, तभी उसे समझ में आ जाता है, पूरी स्टोरी उसे याद आ जाती है कि कैसे क्या हुआ था। और वो बताती है कि मेरे मदर ने बताया था कि एक सुपर हीरो आया था इसी प्रेजेंट टाइमलाइन से मेरे पास्ट वाले टाइमलाइन पर। और सभी लोग फिर से खेलने कूदने लगते हैं और स्टोरी हो जाती है यहाँ पर एंड।